भजन सहिता अध्याय 83 हे परमिश्वर मौन न रह, हे परमिश्वर चुप न रह और न शान्त रह, क्योंकि देख तेरे शत्रु धूम मचा रहे हैं, और तेरे बैरियों ने सिरुठाया है, वे चतुराय से तेरी प्रजा की हानी की सम्मति करतें, और तेरे रक्षित लोगों क विरुद्ध युक्तिया निकालते हैं, उन्होंने कहा, आओ, हम उनको ऐसा नाश करें, कि राज्य भी मिट जाए, और इस्रायल का नाम आगे को स्मरन न रहे, उन्होंने एक मन होकर युक्ति निकाली है, और तेरे ही विरुद्ध वाचा बांधी है, ये तो एदुम के तं वंशियों को सहारा मिला है, इनसे ऐसा कर, जैसा मिध्यानियों से और किशो नाले में सीसरा और याबिन से किया था, जो इंदोरे में नाश्वे और भूमी के लिए खाद बन गए, इनके रईसों को उरेब और जायब से रिखे, और इनके सब प्रधानों को जेबह और सम्म मुनाह के समान कर दे, जिन्होंने कहा था, कि हम परमेश्वर की चरायों के अधिकारी आप ही हो जाएंगे, है मेरे परमेश्वर, इनको बवंडर की धूली वा पवन से उड़ाय हुए भूसे के समान कर दे, उस आग के नाई जो बन को भस्म करती है, और उस लव के नाई ज तेरे नाम को ढूंडे, ये सदा के लिए लज्जित और घबराए रहे, इनके मुह काले हो और इनका नाश हो जाए, जिससे यह जान ले कि तू जिसका नाम यहवा है, सारी पूठ्वी के ऊपर परमप्रधान है